नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं Selfiee Movie के पहले दिन के box office collection के बारे में और उसी के साथ चर्चा करेंगे कि ये Movie हिट होगी कि फ्लॉप। तो चलिए दोस्तों, बगैर किसी देरी के video करते हैं स्टार्ट। मैं हूं आपका साथी रोहित त्रिपाठी। देखा जाए दोस्तों, Selfiee Movie में दो बड़े एक्टर हैं, एक तो बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार Akshay Kumar और दूसरे हैं Emraan Hashmi। अगर हम बात करें तो Akshay Kumar के बारे में, तो Akshay Kumar का जो सन 2022 था पूरी तरीके से फ्लॉप साबित हो चुका है। और देखा जाए जो सन 2023 की शुरुआत हुई थी तो ऐसा माना जा रहा था कि खिलाड़ी कुमार अपनी Selfiee Movie से कमबैक कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा मुझे दिख नहीं रहा है। क्योंकि ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये इसका जो box office collection है वो मुझे इशारा कर रहा है कि ये Movie भी Akshay Kumar की फ्लॉप साबित होगी। जी हाँ, देखा जाए तो इस Movie ने अपने पहले दिन जो box office collection इसका लमसम आ रहा है वो आ रहा है मात्र 4 से 5 करोड़ रुपए का लगभग। जी हाँ दोस्तों, मुझे लग रहा था कि ये Movie अपने पहले दिन कम से कम 9 से 10 करोड़ रुपए collection करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये Movie खाली 4 से 5 करोड़ ही कमा पाई। यानी कि अब देखने की बात यह है कि ये Movie शनिचर और संडे के दिन कितना collection कर सकती है, क्योंकि जो इसका Budget है दोस्तों वो बहुत बड़ा Budget माना जा रहा है। लमसम इस Movie का Budget 150 करोड़ के लगभग है। अगर ये Movie जिस हिसाब से इसने पहले दिन collection किया है तो मुझे नहीं लग रहा है कि ये Movie अपने Budget को छू भी पाएगी और Akshay Kumar की एक और Movie फ्लॉप साबित होगी। तो दोस्तों आपने ये Movie देखी है कि नहीं, और मुझे कमेंट में ये भी बताएं कि Akshay Kumar की जो Movie है हिट होगी कि फ्लॉप। दोस्तों हम आपके लिए ऐसी video बनाते रहेंगे। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।